प्यारे बच्चों, स्वागत है आपका आपके ही परिवार भारत्वर्स क्लासिस में प्यारे बच्चों, आज हम लोग कच्छाचार JCRT रोचर गनित पाठपुस्तक में पाठ दो संख्याएं को प्रारम करेंगे और एक सांदार तरीके से हम इसे समझते हुए आगे बढ़ेंगे इसके पहले बच्चों मैंने आपको पाठ वन जियामीती को पढ़ा दिया है जिसमें मैंने आपको वरित के बारे में समझाया है तो जितने भी बच्चों ने उस वीडियो को नहीं देखा है तो बच्चा आप उस वीडियो को देखिएगा और वृत के बारे में अच्छे से जानकारी प्राप्त कर लिजेगा तो चलिए बच्चा आज हम प्रारम करते हैं पार्ट दो पार्ट दो का पहला प्रेशन आपके सामने है प्रेशन कहता है निमलिकित संख्याओं के आगे की पांच लगातार संख्याओं लिखिए जिसमें से पहला दे रहा है 87 87 के आगे क्या होता है? 87 के आगे होता है 88 तो 88 लिखेंगे, 88 के बाद होता है 89, 89 लिखेंगे फिर 90, फिर 91, फिर 92 यह आपके पाठ पुस्तक में भर रखा है अभी तक आपने दो अंको की संख्याओं को अच्छी परकार से पढ़ा है आप दो अंको की संख्या से पूरी तरह से वाकिफ हो यहां तक आपको किलियर है बच्चा, यहां पर आप आता है तीन अंको वाली संख्या आप यहाँ पे गिने होगे तो इसमें एक, दो, तीन अंख है अब इसे किस परकार पढ़ेंगे बच्छा एक दम बेसिक से लेकर चलूँगा बच्छा जिसे भी मैत कठीन लगता है उसे भी मैत इतना आसान लगेगा कि आप दूसरों को समझा दोगे किसी अपने छोटे भाई बहन को अच्छे से बता दोगे तो देखे बच्छा, यहाँ पे तीन अंख है अब यहाँ पे आता है सो का क्या बोलते हैं सो यहाँ पे हैं तीन, तो तीन, सो और पीछे तो था बारशट तो इसको पढ़ते हैं तीन, सो, बारशट क्या बोलते हैं? बोल ये 362 अब इसके बाद क्या होगा सर? इसके बाद तो नहीं पता है तो बच्या सुरू का अंक आप समान रखे चुक्कि यहां पे 3 हैं तो सुरू में 3 रखेंगे और 62 के बाद 36 तो हो गया 363 क्या हो गया? 363 हो गया अब यहाँ पे क्या होगा शुरू का अंक समा रखेंगे शुरू में 3 है तो 3 रखेंगे और 36 के बाद 64 तो 364 हो गया इसको क्या पढ़ेंगे 364 पढ़ेंगे फिर यहाँ पे क्या लिखेंगे शुरू में 3 है तो यहाँ भी 3 लिखेंगे और यहाँ 4,6 के बाद क्या होता है 65 तो 3 के पिछे 65 लिख देंगे तो हो गया 365 फिर यहाँ 3 है तो 3 का 3 लिखेंगे 65 के बाद होता है 66 तो 306 अब क्या होगा 366 तो 362 363 364 365 366 366 अब यहाँ पे देखिए यहाँ पे 657 है शुरू में 6 है और यहाँ पे 3 अंग है तो शुरू का अंग होगा 600 फिर पीछे 57 तो एक साथ बोलेंगे 657 तो यहाँ पे शुरू में 6 है तो 6 लिखेंगे 57 के बाद क्या होगा 58 तो 6 के बाद 58 लिखतेंगे तो हो गया 658 अँठावन तो शुरू का अंक यहां पे 6 है तो 6 लिखेंगे और अंठावन के बाद होता है这 bank 69 तो यहां लिखते एंगे 6 यानि 669 फिर यहां पे शुरू का अंक लिखेंगे 6 और 60 के बाद होता है 60 6,060 तो 6 लिखेंगे उसके पीछे 60 लिखेंगे तो हो जाएगा 660 अब यहाँ पर सुरू का अंक 6 है तो 6 लिखेंगे 60 के बाद होता 61 तो 61 लिखेंगे अब सुरू का अंक 6 है तो 6 लिखेंगे और 62 तो 6 के साथ 62 62 हो जाएगा यहाँ तक आप भर लिए अब यह जो प्रशन है आपको अपने से भरना है आपको समझ में आ गया है आप इसे अपने से भरिए कोसिस कीजिए नहीं आता है तो आप फिर से कमेंट कीजिए मैं फिर से बताने को त्यार हूँ लेकिन आपको इसे अपने से ही भरना है ठीक है? चलिए अब हम प्रशन संख्या 2 को करते है दूसरा प्रशन दे रखा है बिच्चा निमले के संख्याओं को प्रशारित रूप में लिखिये और पहला आपके सामने भर रखा है चपन को पचास जोड़ छे लिख रखा है अब इसे किस परकार भरेंगे सर? तो बहुत ही आसान है बिच्चा सबसे पहले आप देखिए यहाँ पे चपन में दो अंक है पांच एक अंक है और छे भी एक अंक है तो कितने अंक हो गए एक अंक दो अंक है तो यहाँ पे सुरू का अंक लिखा है पांच है तो पांच लिखा और उसके पांच के बाद कितने अंक बच गए एक अंक बच गए तो उसके पीछे जीरो लगा दिया तो पांच जीरो पचास हो गए फिर यहाँ पर पलस लिखा और यहाँ पर लास्ट में है 6 तो 6 लिखा उसके बाद कोई भी अंक नहीं इसलिए 0 नहीं लगाया तो 56 को 50 जोड 6 के रूप में लिख दिया हमें 3 अंकों को इसी बरकार से प्रसारीद करना है जैसे 130 इसमें 3 अंक है तो शुरू का अंक क्या है शुरू का अंक है एक लिखेंगे एक के पीछे कितने अंक बच गए एक दो दो अंक बच है तो इसके पीछे दो 0 लगा देंगे फिर क्या करना है फिर पलस देना है इसके बाद क्या है तीन है तो तीन लिखेंगे तीन के पी पिछे एक 0 लगा देंगे हो गया यहाँ पर 3 0 30 फिर प्लस देंगे और अंती में 0 बचा है तो 0 लिख देंगे तो 130 का प्रशारीत रूप होगा एक सो जोड तीस जोड सुन्या दो सो बारा का प्रशारीत रूप क्या होगा अब आप बताएए शुरू में क्या है तो सुरू में तो 2 है तो क्या लिखेंगे दो लिखेंगे अब बताएए दो के पिछे कितना 0 लगाएंगे बताएए 2 0 very good तो 2 0 लगा देंगे फिर क्या करे लगाएंगे फिर प्लस लगाएंगे वैरी गूड अब यहां पर क्या है एक लिखेंगे एक के पीछे कितना जीरो लगेगा वाह आपको दुआ गया चीजे एक जीरो फिर प्लस दो है लाश में तो दो लिख देंगे तो दो सो बारा का विश्थारित रूप यहां पर तो जो चोड़ दस चोड़ दो होगा यह हमारा प्रेशन है तो यहां दे रखा है बॉक्स में छोटा बराबर या बड़ा लिखे यह जो चीन है यह बतलाता है कि जो इधर होगा यह इधर वाली संक्या चोटा है बराबर बतलाता है कि दोनों संक्या बराबर है और यह चीन बताता कि इधर दो संख्या दे रखी है 641 और 643 आपको इन दोनों संख्याओं में बताना है कि कौन सी संख्या बड़ी है तो कैसे बतलाएंगे तो देखिए बचा सबसे पहले आपको चेक करना है कि दोनों और की जो संख्याओं का अंग है वो समान है या नहीं है एकदम अराम से सम जीचेगा प्रश्ण को तो प्रश्ण कभी भी गलत नहीं होगा सबसे पहले इधर एक दो तीन इधर भी तीन अंग है सर इधर देखिएंगे तो इधर भी एक दो तीन अंग दोनों तरब तीन अंग है अब यहाँ पर इसके बाद आपको क्या करना है सुरू का अंग यहाँ चार है यहाँ पर चार है ठीक है यहाँ पर दोनों समान है यहाँ पर एक है यहाँ पर तीन है अब यहाँ पर अलग अलग है यहाँ पर एक है यहाँ पर क्या है तीन तो बताए यह एक बड़ा होता है यह तीन बड़ा होता है तो यहाँ पर इधर वाली संख्या ला रहा है कि 643 बड़ा है इससे तो जिधर भी संख्या बड़ी होगी उधर का मुह आपको खुला रखना है दूसरे यहां दे रखा है यहांपे 5 है यहां 3 है बस इतन ही देखिये अब बता यह 5 बड़ा है यह तीन बड़ा है तो यह 534 बड़ा होगा इधर आपको खुला मुह कर देना है पांस सो चोच्ष के तरफ और 3 mie hence के तरफ बंद मुह करके देना है अब यहां पर तित्रा दे रखा है 101 और यहां 1,001 इसलिए मैंने आपको कहा था कि आप अंकों को जरूर मिलाइएगा अब यहां पर दे रखा है 905-665 इधर भी तीनंक है इधर भी तीनंक है यहां पर सुरू में 9 है यहां पर सुरू में 6 है तो 9 बड़ा होता है या 6 बड़ा होता है 9 बड़ा होता है तो 905 बड़ा होगा 695 से इधर का मुँ खुला किजिए इधर मुँ बन कर दीजिए इधर है 282 282 282 282 दोनों तर बराबर है तो बराबर में ये चीन आएगा इधर भी 1000 है इधर 110 है इधर 4 अंक है इधर 3 अंक है तो 4 अंक पड़ा होगा कैसे आपको कर लेना है प्रशन संख्या चार ते रखा है बढ़ते करम में लिखिए बढ़ता करम क्या होता है बज्चा तो बढ़ते करम का अर्थ है आप संख्याओं को छोटे से बढ़े में सजा कर लिखिए जैसे हम संख्याओं लिखते हैं आपको कोई बोलता है कि सुनाओ, गिंती सुनाओ, तो अब क्या करते हो, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, सात, आट, नू, दस, क्यार, वारा, इससरो शुनाते हो, तो अब क्या कर रहे है, संख्याओं को बढ़ते क्रम में सजा कर बोलते हो, सबसे चोटा संख्या, एक बो तो यहां पे चार संख्या हैं दे रख़ी है 82, 37, 85 और 68 इन चारों में से सबसे छोटा संख्या कोन सा है 82 है, 37 है 85 या 68 है सबसे छोटा 37 है तो सबसे पहले 37 बिखेंगे अब यहां पे 37 तो खितम हो गया यहां पे आप इसे गोल घेर एकर देजैं अब यहाँ पे तीन अंक बच गएं, बिरासी, पचासी और अरसट, इन तीनों में सबसे चोटा कौन है, अरसट है, तो अरसट लिखेंगे, अब यहाँ पे दो अंक बच गएं, बिरासी और पचासी, इन दोनों में से कौन चोटा है, बिरासी, तो बिरासी लिखेंगे, और स सबसे अंती में पचासी तो 37, 68, 82 और पचासी यहाँ पे बढ़ता करम हुआ यह तो थे दो अंक वाले तीन अंकों में भी सी तरह करेंगे सर हाँ तीन अंकों वाले तो इससे भीजी है कैसे आप देखिए इन सभी में तीन अंक है एक तो 38, 86, 969 और यहाँ पे 988 सब में तीन अंके सर तो आप क्या करना है सबसे पहले का अंक चेक किजिए यहाँ पे आठ है यहाँ नो है यहाँ नो है तो सबसे पहले देखिए आठ छोटा है या नो छोटा है आठ छोटा है लेकिन आठ में तो दो हैं सर यहाँ आठ है यहा तो यहां पर 8 है, यहां पर 6 है, है न, तो कौन सा चोटा है, 8 चोटा है या 6 चोटा है, छे चोटा है, तो यहां पर ये सबसे चोटा संख्या कररो सिफ्टाने हो गया आठ सो अ च्ट तो यह लिख देंगे इससे बड़ा क्या होगा 888 iaju पे सुरूप कांग कोई स्या यहां भी नो है यहां भी 9 दुरू समान मान umas च्प्रेंग स्यांक वेख्शन दान संस की यहंग यहां नो है यहां तो क्वे Под oui नो या आठ आठ तो 988 पहले होगा और अंद में 909 होगा तीसरा देखिए तो 170, 265, 112 और 503 सबसे पहले पहला कांग मिलाएंगे क्योंकि सभी तीन अंगों के हैं यहां एक, यहां दो, यहां एक और यहां पांच सबसे छोटा क्या होता है एक होता है लेकिन दो बार एक है यह मिलाएं इन दोनों में यहां पे 6 है यहां पे एक है कोन बड़ा है, 6 या एक छोटा है तो हम छोटा लिखेंगे एक वला संख्याओं को बड़े से छोटे में सजा कर लिखना इसे बोलते हैं हम लोग descending order या फिर घटा क्रम अब देखिए यहाँ पर कैसे लिखेंगे तो यहाँ पर चार संख्याओं दे रखी है 30, 50, 80, 90 इन चारों में से सबसे बड़ा कौन है 90 है, तो सबसे पहले लिख देंगे यहाँ 90, फिर 90 को हमने लिखा, अब आपके सामने 3 बच गया 80, 50 और 30 इन तीनों में सबसे बड़ा कौन है 80 है, तो दूसरा में 80 को लिखेंगे हमने 90 लिख दिया, 80 लिख दिया अब 2 बच गये, 50 और 30 इन दोनों में बड़ा कौन है 50 है, तो 50 को लिखेंगे और अंती में 30, तो 90, 80, 50, 30 यह हुआ गठता करम अब इसी परकार 3 अंकों की संख्याओं में आपको देखना है जिसमें से यहाँ पर दे रखा है 83, 37, 137 और 932 तो यहाँ पर देखिये दो परकार की संख्याओं दे रखे पहला तो 83, 2 अंकी है 27 भी दो अंकी है 137, 3 अंकी है और 932, 3 अंकी है तो बताए यह 3 अंकों की संख्या अग की तीन अंकों की संख्या 2 दे रखे 117 और 932 दोनों में से बड़ा कौन होगा तो 83 को लिखेंग और अंती में 27, यहां पर देखिए यह रखा है 200, 300, 400, 100, यहां पर सभी में 3 अंग है, तो सबसे बड़ा कौन है 400, फिर 300, फिर 200, और फिर 100, अंधिम काम को आपको अपने से बनाना है, यह आपको देखना है कि इसमें सबसे बड़ा कौन है, उसे चोटा कौ तो यह बच्चे आपको अपने से करना है, प्रसन संख्या 6 दे रखा है अस्थानिय मान लिखें, यह भी प्रसन संख्या, हमने किया प्रसन संख्या 2 उसी प्रकार ही करना है, जैसे दे रखा है, 140 में 1 का अस्थानिय मान क्या होगा, 4 का क्या होगा, 0 का क्या होगा, तो मैंन डो देख्यें ुसके पीछ दोजीरों लगा दीजिये तो एक कस थाणिवान एक सो होगा अब 146 दूरने में पिछ कोई रका है तो चार कहा है यहां है चार के पीछ एक जीरों लगादिो तो यहां पे पिछेरग एem BT पूछ रखा है जीरो का तो जीरो अंतनी है उसके पीछे कोई अंक नहीं तो 0 का 0 अब 875 में पूछ रखा है तो आठ का साथ का सुरू में हैं सम्ण पर कितने शुछ है यहां हैं साथ के पाद कितने अंग है एक तो साथ के पीछे एक जी तो क्या हो गया साथ जीरो सतर हो गया सर अब यहां पर देखिए तीसरा में पुछ रखा है पांच का तो पांच कहा है यहां है यहां है पांच के बाद कोई अंग है नहीं है तो पांच का पांच लिख देंगे चासो कि पात कितने अंग है एक तो छीरो हो गया और नंतीम में फूलत रखा एजी रो का तो जीरो घी रो होगा थिक है इसपर करना है अंतीम का अंग आप अब अपने सी कहां किसीया ऑप अंतीम का और अंतुतीम का प्र Til ने रखा है 120, किस परकार लिखेंगे, तो यहाँ पे देखिए, यहाँ पे 120, तीन अंकों की संख्या बनेगी, ठीक है, तो सबसे पीछे आप, यहाँ पे सबसे पीछे से सुरवात किजिए, यहाँ पे सुरू में क्या है, पीछे में 20, तो आपने 20 लिख दिया, और उसके आगे सिर्फ 2 लगा देंगे, तो 249 हो गया, यहाँ 490 है, तो पीछे क्या है 90, तो 90 पीछे लिखेंगे, शुरू में क्या है 400, इसका आगे सिर्फ 4 लगा देंगे, तो 490 हो गया, 663 दे रखा है, तो पीछे में क्या है, 63, तो 63 यानि 6, 63 लिख दिया है, और आगे है 600, तो आगे सिर्फ 6 लगा देंगे, तो 663 हो गया, 870, तो पीछे भी क्या है, 70, तो पीछे 70 लिखेंगे, और आगे 800, तो यहां सिर्फ 8 लगा देंगे, तो 870 हो गया, इधर इसी बरकार आपको भर लेना है बिच्चा, चुकि मैं सभी प्रेशन करवा दूँगा, तो आप क्या करो होगे कि हमें चीजे समझ में आ रही है, या नहीं आ रही है, सर समझा रहे हैं, हम समझ नहीं रहे हैं, जब तक आप खुझ से नहीं किजिएगा, तो आप दूसरों को किसा समझाएगा, दूसरों को समझाने के लिए आपको खुझ से भी प्रेशन हल करने होंगे, तो 175 में ह ये चारों आपको अपने से इसी तरह भरना है प्रसंद संख्या आठ दे रखा है सब्दों में लिखे सब्दों में लिखना है जिस परकारिया सब्द में लिखना है उसी तरह सब्द में लिखना है तो 101 है तो 101 को कैसे लिखते हैं एक आएक, सामयोश्रो और एक, एक सो एक, दो सो बाइस, तो इस परकार लिखेंगे, दो सो बाइस, छा सो साथ है, तो छा सो साथ, आठ सो उन्चास है, तो आठ सो उन्चास, नो सो अठासी है, तो नो सो अठासी, इस परकार लिखेंगे, एक सो तीस है, तो एक सो तीस है, ती यहाँ पे है 89, तो 789, 889, तो 889, अंती में है 999, तो 999, ऐसे आपको भर लेना है, ठीक है, तो आप यह भर लिजेगा, very good, अब हम करते हैं प्रशन संख्या 9 को, प्रशन संख्या 9 दे रखा है, दिये गए बोक्स में सही संख्या भर कर सब्द में लिखिये, तो यहाँ पे प तो 26 में हमें पहचानना है, कि 26 में कौन सा अंख्या है, कौन सा दहाई और कौन सा इकाई है, पहचान कैसे करते हैं, तो पहचान करना बहुत ही easy है बच्चा, सबसे पहले आप पहचान कैसे करिएगा, पीछे से कीजेगा, तो सबसे पीछे का अंख्या होता है, उसको बोलत तो यहां पर 0 भर देंगे तो होगिया 026 यानी 26 416 है तो सबसे पहले पीछे कांक दिखेंगे 6 तो इकाई में लिख देंगे 6 फिर यहां पर है 1 तो एक किस में जाएगा? दहाई में क्योंकि इकाई के बाद दहाई एक लिख देंगे और इधर है सेखड़ा तो चार हो जाएगा. इसको एक साथ पढ़ेंगे तो क्या होगा? 416 सब्डों में लिक देंगे 416 तो बच्चा आपको 465 में सभसे पहले यहां डूंडना है इकाई कांग तो इकाई कांग क्या होता है? सभसे पीछे में, सबसे पीछे यहां क्या है पांच तो इकाई कांग पांच है, तो यहां इकाई के कॉलम में पांच भरेंगे फिर इसके पीछे होता है इसके पीछे यहां दहाई तो इकाई के बाद यहां दहाई 6 है और यहां सुरू में है सेखड़ा एकाई दहाऌई सेखड़ा सोईखड़ा में चार है तो क्या होगया просyyण सेखड़ा 455 लिख देंगे फिर 746 सबसे पहले एकाई कांग 6 है दहाई कांग 4 है और शेखड़ा का साथ है एक साथ क्या होगा 406 या 746 756 तो एकाई कांग 6 है दहाई का अंक 5 है और शेकड़ा का 7 है एक साथ हो गया 756 852 एका इक अंक 2 दहाई का अंक 5 और शेकड़ा का 8 तो 852 इस परकासे आपको भर लेना है प्रशन संख्या 9 दे रखा है दिये गए अंकों की मदद से सबसे बड़ी एवं सबसे चोटी संख्या बनाईए तो यहाँ पर अंक दे रखे हैं एक, दो, आठ और हमें पुछ रखा है कि सबसे चोटी संख्या क्या बनेगी तो सबसे चोटी संख्या बनाने के लिए क्लिए क्या करेंगे इन तीनों अंकों में देखेंगे कि सबसे छोटा अंक कौन सा है सबसे छोटा एक है सबसे छोटा एक है अब एक से बड़ा कौन है एक से बड़ा तो दो नो है दो और आट तो यहाँ पर देखिए एक हमने लिख लिया अब यहाँ पर दो अंक बच गए, दो और आट बच गए, दो और आट में से छोटा कोन है, दो, तो एक के बाद दो लिख देंगे, और अंती में आट है तो आट, एक सो अटाइस हो गया, अब सबसे बड़ी संख्या में क्या करना, इसी अंक को उलट के लिख दीजिए, शु अब यहाँ पर दो बच गए, दोनों में से छोटा कोन है, एक, इसके बाद एक लिख देंगे, और अंत में चार, एक, यहाँ पर जीरो एक चार, यानी चाहँ था, सबसे बड़ा संख्या में क्या करेंगे, इसी को उलट के लिख देंगे, सुरू में चार, फिर एक जीरो, चार सो, दस, तीन सो बारा में सबसे छोटा है, एक, सोरी, तीन सो बारा नहीं, तीन एक, दो, अंती में यहाँ पर अलग-अलग अंक है, तो सुरू में लिखेंगे, सबसे छोटा एक, एक लिख देंगे, अब यहाँ पर दो बच गए, तीन और दो, अंक बच गए, दोनों इसे सबसे छोटा अंक है तीन तीन को लिखेंगे उससे बढ़ा है चार और अंती में पांच 345 हो गए बड़े संख्या मिसी को लड़के लिखेंगे 543 तीन Birmingham तीन सबसे बड़े संख्या 543 हो गया तो प्रस्ष्ण संख्या 11 करते हैं ठीक पहले और ठीक बाद वाली संख्या लिखे, पहले वाली संख्या पहले लिखते हैं, 112 के पहले क्या होता है, 112 के पहले 111, और 112 के बाद 113, तो इस वरकार भर लेना है, अब यहाँ पे है 500, 500 के पहले क्या होगा सर, तो सबसे पहले हम लोग 100 से समझते हैं, 100 से पहले क्या ह दो सो के पहले एक सुनिनानवे होता है तीन सो के पहले दो सुनिनानवे होता है चार सो के पहले तीन सुनिनानवे होता है तो पांसो के पहले चार सुनिनानवे होगा तो चार नो नो और पांसो के बाद तो पांसो एक होगा 998 के पहले क्या होगा 997 होगा 997 998 के बाद 999 यानि 999 ये तो समझ में आ गया तो ये दोनों था आप अपने से बढ़िएगा 271 के पहले 270 और यहां 272 499 के पहले 499 और यहां 500 ये चारों को कि संख्या मैं समझा देता हूँ 1960 है तो 1963 में 1960 यहां पर सेम रहेगा 360 63 के पहले क्या होगा 62 तो 1962 हो गया 1960 के बाद क्या होगा 1960 सेम रहेगा 360 के बाद 64 यानि 1900 64 तो बच्चा इस वीडियो को यहीं तक रखते हैं आसा करता हूँ कि आपको मेरे द्वारा सब जाएगे प्रश्णों तर समझ में आये होंगे आपको इन प्रश्णों से किसी भी परकार का डाउट हो तो आप अपने कमेंट्स लिख सकते हो बच्चा आप कमेंट्स जरूर किजिए कि आपको चीजे समझ में आ रही है या नहीं आ रही है ऐसे हमें भी पता चलेगा कि आप समझ रहे हो या नहीं समझ रहे हो नेक्स वीडियो में हम लोग इसके आगे के प्रश्ण करेंगे जो की अभ्यास के प्रश्ण है उसमें भी हम लोग अस्थानी अमान को देखेंगे और उसका अंतर करेंगे कि अस्थाने अमान का अंतर क्या है जिसमें हम लोग चार अंगों की संक्राओं को बढ़ते करम में और गढ़ते करम में लगाना सीखेंगे तो धन्यवाद बिच्चा झाल बिच्चा